Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं Rajendra Mandloi आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। और आज का हमारा वीडियो है monthly test class 12th month अगस्त। अगस्त माह के जो आपके मासिक टेस्ट चल रहे हैं उसमें class 12th English के पेपर को हम सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को आप subscribe करें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इस video को शेयर करें। ठीक है दोस्तों, video अगर अच्छा लगे तो कमेंट्स करें और लाइक ज़रूर करें। <clears throat> Subject English में पहला क्वेश्चन दिया गया है, read the pages carefully and prepare notes using appropriate abbreviations. ठीक है दोस्तों, मतलब नोट मेकिंग करना है और एब्रीविएशन का यूज़ करना है। सबसे पहले तो आपको मैं एक जानकारी दे दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से हमने नोट मेकिंग एवं समरी के रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ एग्जाम्पल बहुत ही अच्छे से करवाए हैं, तो वो वीडियोज़ यदि आपने नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। चैनल को subscribe कर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी नोट मेकिंग के लिए। ठीक है, तो उसको ज़रूर देखिएगा, उसमें सारे रूल बताए गए हैं कि एब्रीविएशन कैसे करना है और नोट मेकिंग कैसे करना है, और यदि समरी भी पूछ रहे हैं तो उस समरी को भी कैसे लिखना है, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है, तो वो ज़रूर देखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसकी लिंक दे दूंगा उस वीडियो की। ठीक है, तो नोट मेकिंग में सबसे पहला रूल रहता है कि जो पैराग्राफ दिया जाए उस पैराग्राफ को आपको अच्छे से पढ़ना है। ठीक है, आप इसको ध्यान से पढ़ोगे तो इसमें हार्ट के ऊपर कहा गया है, H E A R T heart. ठीक, अब इसका आंसर मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में यहाँ आपको लिखना है, ये यहाँ जो लिखा हुआ है ना टाइटल, ये टाइटल आपको यहाँ लिखना है ऊपर, टाइटल हार्ट। क्या लिखना है? Heart, H E R T heart, heart मतलब दिल। और ये जो नोट्स लिखा हुआ है इसको आपको यहाँ लिखना है नोट्स। ठीक है, उसके बाद में पहला जो हेडिंग है वो है फंक्शन ऑफ हार्ट। फिर उसमें आप पॉइंट लिख सकते हैं ए बी सी या फिर 1.1, 1.2 या 1.3 भी लिख सकते हैं। लिखा हुआ है vital for living, never stops working, supplies oxygen rich blood to diff and part of the body. अब देखो यहाँ पर ये लिखा हुआ है वर्किंग, तो इसमें क्या किया गया है कि जो वोवेल्स हैं उनको ओमिट कर दिया गया है, मतलब हटा दिया गया है। फिर ये डिफरेंट है ना, ये डिफरेंस उसका एब्रीविएशन है। ठीक, उसके बाद में दूसरा पॉइंट दिया गया है structure of the heart divided into four columns connected by valves, उसका स्ट्रक्चर दिया गया है, है ना, ये नोट्स हैं इसके। Blood purified in the lungs, है ना, arteries convey pure blood to different part of body. और तीसरा पार्ट इसमें दिया गया है हार्ट डिसीज, मतलब दिल की बीमारियां के कारण क्या है, जैसे weak muscles, deflective defective valves और डिफेक्टिव पेसमेकर्स। इसके बाद में की टू एब्रीविएशन, मतलब किन किन शब्दों को एब्रीविएट किया गया है, तो डिफरेंट को किया गया है डीफ में, हार्ट लंग्स मशीन उसको एच एल एम में किया गया है, ब्लड सेल्स को बी सी में किया गया है, आवर्स को एच आर एस में किया गया है और वर्किंग को डब्ल्यू आर के जी में किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से यदि आप नोट मेकिंग करते हैं तो आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलें। क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है, last week on the way to school, पिछले सप्ताह स्कूल के रास्ते पर you witnessed an accident chain snatching near your school. यहाँ पर लिया गया है चेन स्नेचिंग। चेन का अर्थ होता है जो गले में हम चेन पहनते हैं वो, और स्नेचिंग मतलब होता है उसको झपट लेना या खींच लेना। नियर योर स्कूल, आपके स्कूल के पास। एक couple of senior students of your school chased the snatcher. Snatcher मतलब चेन खींचने वाला। तो आपके स्कूल के दो स्टूडेंट उन्होंने उस चेन खींचने वाले को पकड़ लिया, कॉट हिम, उसको पकड़ा, and handed him over to the police, और पुलिस को हैंड ओवर कर दिया, पुलिस को पकड़ा दिया। Write a report on this daring act in about hundred words for your school magazine. आपकी स्कूल मैगजीन के लिए आपको सौ शब्दों में एक क्या लिखना है, रिपोर्ट लिखना है। You are Amar Amita. ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू की जो का जो, जो आंसर है वो क्या है, एक रिपोर्ट है। तो सबसे ऊपर आपको टाइटल लिख देना है ब्रेवरी, ब्रेवरी मतलब बहादुरी। ठीक है, उसके बाद में बाय अमर, आप लड़की का भी नाम लिख सकते हैं, ओब्लिक करके क्वेश्चन में लिखा हुआ है। New Delhi thirtieth September two thousand twenty one. A few days ago, कुछ दिनों पहले या लास्ट वीक भी लिख सकते हैं। When I was in the way, यहाँ लिखना है on the way, on the way of home from school, suddenly I observed a very horrible incident of chain snatching. तो मैं जब स्कूल से घर आ रहा था तो मैंने अचानक देखा कि एक चेन स्नेचिंग हो रही है, चेन स्नेचिंग की घटना। चेन स्नेचिंग मतलब चेन तोड़ के ले जाना या खींच लेना। And about nearly out three o'clock, जो कि लगभग तीन बजे की बात है, in the in market a snatcher arrived and tried to snatch chain from old lady. एक स्नेचर मतलब चेन खींचने वाला एक ओल्ड लेडी मतलब बूढ़ी महिला से की चेन खींच रहा था। Then our senior students Rohit and Manish chased him, और जो स्नेचर था उसको हमारे जो सीनियर स्टूडेंट हैं रोहित और मनीष ने चेस किया। विद इन ट्वेंटी मिनट्स, उसमें लगभग उनको बीस मिनट लगे होंगे। And called immediately to the police, और तुरंत ही उन्होंने पुलिस को कॉल किया। After that both of them awarded by police and school. इसके बाद पुलिस वालों ने और स्कूल के स्टाफ ने उनको अवार्डेड किया, उनको सम्मान पुरस्कार दिए। दे प्रूव्ड दैट, और उन्होंने यह सिद्ध कर दिया, there is no age of bravery and humanity, कि ब्रेवरी मतलब बहादुरी और मानवता की कोई उम्र नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है fill in the blanks with appropriate determiners. Appropriate determiners यहाँ पर पुटअप करना है रिक्त स्थान की जगह पर, जैसे पहला दिया गया है sun rises in the east, तो यहाँ पर आएगा द. ठीक है, आर्टिकल के रूल है, है ना, कि यहाँ पर जो ये द है ये क्या है, एक, अ, स्पेशल है, यूनिक है, तो उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, definite article the. There aren't student in the library, तो यहाँ पर आरंट है मीन्स सेंटेंस जो है नेगेटिव है, तो नेगेटिव में हम एनी का यूज़ करते हैं, तो आंसर क्या होगा, any. She gave a cookie to child, तो यहाँ पर आएगा ईच। क्या आएगा, ईच। ईच एंड एवरी को भी हमने अच्छे से एक्सप्लेन किया है, डिटर्मिनर्स सारे पढ़ाए हुए हैं, तो इनके रूल्स एंड रेगुलेशन यदि आप चाहते हैं तो उनको ज़रूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको मिलेगी, ग्रामर फॉर ऑल के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। अगला है I always keep रिक्त स्थान money in my wallet for emergencies. तो सेंटेंस देखिए ये अफर्मेटिव है और अफर्मेटिव सेंटेंस रहता है या स्टेटमेंट रहता है तो उसमें सम का यूज़ होता है, तो सम यहाँ पर आंसर रहेगा। अगला है there are रिक्त स्थान birds on the tree, birds यहाँ पर प्लूरल है, बहुवचन है और काउंटेबल है, तो यहाँ पर मेनी का यूज़ होगा। ठीक है दोस्तों, डिटेल में यदि आप ग्रामर पढ़ना चाहते हैं, है ना, टेक्स्ट बुक वर्कबुक पढ़ना चाहते हैं, क्वेश्चन आंसर करना चाहते हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को प्लीज़ subscribe कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है चेंज द वॉइस। पहला है ही किल्ड अ स्नैक, तो इसका आंसर होगा a snake was killed by him. अगला है I will never forgot this experience, तो इसका आंसर होगा this experience will be never forgotten by me. अब इनके आंसर ये कैसे हुए हैं, कौन से रूल्स फॉलो हुए हैं, तो इनके वीडियोस आप देख सकते हैं ग्रामर फॉर ऑल के नाम से, जिसमें सभी प्रकार के एक्टिव इंटू पैसिव और पैसिव इंटू एसिव, अ, एक्टिव सारी हमने बताए हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन है have you finish the report, has the report been finished by you. Okay, किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो विदाउट एनी हेजिटेशन आप कमेंट्स कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन जो दिए गए हैं ये हमारी जो टेक्स्ट बुक है, अ, हमारी टेक्स्ट बुक है फ्लेमिंगो, उसके lesson number first the last lesson से लिए गए हैं, तो इनके आंसर्स हम देखते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे पहला क्वेश्चन है what was Franz expected to be prepared for school that day. उस दिन फ्रेंज, उस लड़के का नाम है, वो उसको क्या आशा थी स्कूल से, तो देखते हैं आंसर होगा he was expected to be prepared with the rules for the use of participles, है ना, पार्टिसिपल्स के रूल से संबंधित उसको, आ, उसने उम्मीद की थी। क्यों उम्मीद की थी? क्योंकि जो एम हेमल उसके टीचर थे उन्होंने पार्टिसिपल्स पर उनसे क्वेश्चन करने थे। दूसरा जो क्वेश्चन है उसका आंसर है यहाँ पर there was complete silence everywhere, सब जगह कंप्लीट साइलेंस था।
ऑल लुक्ड सैड, सभी दुखी दिख रहे थे, एंड सीरियस और गंभीर दिख रहे थे। Old people of the village had come to thank Mister M Hamel, और गांव के बूढ़े व्यक्ति भी वहाँ पर आए हुए थे जो मिस्टर एम हेमल, एम हेमल कौन थे? वो जो टीचर थे फ्रेंच भाषा के, उसको उनको धन्यवाद देने आए थे for his faithful service for forty years, जो कि उन्होंने पिछले चालीस, चालीस वर्षों से इस स्कूल की सेवा की है, तो इसलिए वो धन्यवाद देने आए थे। अगला क्वेश्चन है question number third, Franz's parents and M Hamel himself blame for the neglect of learning on the part of students like Franz, है ना। तो वो फ्रेंच के पेरेंट्स या स्टूडेंट्स के पेरेंट्स और स्वयं एम हेमल अपने आप को दोषी ठहराता है इस चीज़ के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हमने class 12th monthly test में English का कंप्लीट सॉल्यूशन किया हुआ है। आप इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पा-, पास प्लीज़ शेयर कीजिएगा ताकि वह भी इससे अपने आंसर्स में हेल्प ले सकें। ठीक है दोस्तों, thank you very much for watching and take care of yourself. Thank you once again.